हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे LLB एग्जामिनेशन 2022 के प्रश्न पत्र के बारे में। ये सिक्स जो छठवां सेमेस्टर था, छठवें सेमेस्टर के प्रश्न पत्र होंगे। यहाँ पर आप इस प्रश्न पत्र को देखेंगे और अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर सकते हैं और इन प्रश्न पत्रों को आप स्वयं से हल भी कर सकते हैं। और मुझे लगता है इन प्रश्न पत्रों को देखने के बाद ये आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपकी परीक्षा में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, किस तरह के प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम यहाँ से शुरुआत करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये सेकंड पेपर है और जैसे ही प्रश्न पत्र का जो छठवां सेमेस्टर है इसका पहला प्रश्न पत्र मुझे मिलेगा, मैं उसे भी अपलोड करने का प्रयास करूंगा। हम शुरुआत करेंगे यहाँ से। किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक जो हैं समान हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे जो मैक्सिमम मार्क्स हैं ये हंड्रेड है, यानी सौ नंबर का, और तीन घंटे का आपका पेपर होगा। यहाँ पर हम देखेंगे समाज के मनोविज्ञान के स्वरूप एवं क्षेत्र की व्याख्या कीजिए, ये पहला प्रश्न था। उसके बाद सत्ता, ये सामाजिक सत्ता से आप क्या समझते हैं, सामाजिक सत्ता के किन्हीं दो आधारों की व्याख्या कीजिए, ये दूसरा प्रश्न था। इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे तीसरा प्रश्न क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्रचार के महत्व एवं सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। इसके अलावा चिंता मनोरोग के स्वरूप तथा प्रकारों का वर्णन कीजिए। इसके अलावा हम हमारा जो अगला प्रश्न था ये था मनोग्रस्तता, बाध्यता, मनोरोग के स्वरूप, लक्षण एवं कारणों का वर्णन कीजिए। इसके अलावा जो छठवां प्रश्न था ये अभिवृत्ति के स्वरूप को स्पष्ट कीजिए तथा अभिवृत्ति निर्माण के कारकों की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे सातवां जो प्रश्न था, संवेग से आप क्या समझते हैं, संवेग की दशा में घटित होने वाले मनोदैहिक परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम यहाँ पर देखेंगे अगला जो प्रश्न था, अभिवृत्ति मापन की किन्हीं दो विधियों की व्याख्या कीजिए। और इसके बाद जो अगला प्रश्न था, मानसिक स्वास्थ्य के स्वरूप तथा संबंधित मुद्दों का वर्णन कीजिए। और यहाँ पर आगे देखेंगे किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखना था, यहाँ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, नैतिकता, विकास और आत्मनियंत्रण। इसके अलावा जो जो टॉपिक दिया गया है, पॉइंट दिए गए हैं, ये क्या हो जाएंगे, सामाजिक विकास और अभिवृत्ति परिवर्तन। मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में नहीं बात कर रहा हूँ, सिर्फ हिंदी आपको बता रहा हूँ, बाकी आप इंग्लिश वीडियो में पढ़ सकते हैं। अगर मैं दोनों लैंग्वेजेस में पेपर को पढ़ने का प्रयास करूंगा तो और पढ़ूंगा तो मुझे लगता है काफ़ी समय हो जाएगा और वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा।
हम यहाँ पर देखेंगे इसके बाद जो है थर्ड पेपर यहाँ से शुरुआत हो जाएगी और यहाँ पर हम देख लेंगे सेम यहाँ पर नोट में आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि नहीं पांच प्रश्नों के उत्तर देना है और सभी जो अंक हैं प्रश्नों के जो अंक हैं समान हैं। यहाँ पर आप देखेंगे पहला प्रश्न जो है भारतीय दंड संहिता 1860 के प्रावधानों के अनुसार वर्णित विभिन्न प्रकार की आहतियों का उल्लेख कीजिए, उनकी उपयुक्त उदाहरणों की सहायता से विवेचना कीजिए। उपयुक्त उदाहरणों की सहायता से विवेचना करना है। इसके अलावा हम देखेंगे दूसरा प्रश्न जो है विधिपूर्ण संरक्षकता से व्यपहरण के आवश्यक तत्वों की विवेचना कीजिए। क्या किसी अनाथ का अप व्यपहरण हो सकता है? इसके अलावा हम आगे देखेंगे और आपको किस परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र चाहिए वो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं प्रयास करूंगा उस जो आप कमेंट करेंगे उस आधार पर प्रश्न पत्र अपलोड करने का। धारा चार सौ अट्ठानवे एक की संवैधानिक वैधता की विवेचना कीजिए। किसी किस सीमा तक यह धारा विवाहित स्त्री को अपने पति या उसके रिश्तेदार रिश्तेदारों द्वारा निर्दयता से संरक्षण प्रदान करती है। इसके अलावा हम आगे देखेंगे अगला जो प्रश्न था भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन लोक नैतिकता व सदाचार बर्ताव के संरक्षण के लिए अधिनियमित की गई है, टिप्पणी कीजिए। इसके अलावा अगला जो प्रश्न था ये है आपराधिक न्यास भंग के आवश्यक तत्व क्या हैं? क्या वे अपराध के निर्माण के लिए पर्याप्त हैं? उच्चतम न्यायालय के अद्यतन निर्णय की सहायता से विवेचना कीजिए। इसके अलावा आगे हम देखेंगे अगला प्रश्न है प्रत्येक लूट में या तो चोरी होती है या उद्यापन, उदाहरणों की सहायता से व्याख्या कीजिए। इसके अलावा अगला प्रश्न है रिष्ट की परिभाषा, यहाँ पर क्या हो जाएगा अगला प्रश्न, रिष्ट की परिभाषा दीजिए, रिष्ट के आवश्यक तत्वों की विवेचना उदाहरणों की सहायता से कीजिए। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है आपराधिक अतिचार को परिभाषित कीजिए एवं गृह अतिचार से विभेद कीजिए। क्या आप समझते हैं कि गृह अतिचार के प्रति दृष्टिकोण का आज के समय में कोई औचित्य नहीं रह गया है? इसके अलावा और मैं आप सभी को सलाह देना चाहूँगा इन प्रश्न पत्रों को आप एक बार स्वयं से हल करने का प्रयास जरूर करें। निश्चित ही जब आप परीक्षा में बैठेंगे तो इसका लाभ आपको मिलेगा। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अंतर्गत विशेष न्यायाधीश की नियुक्ति किस प्रकार की जाती है? इस अधिनियम के अंतर्गत विशेष न्यायाधीश द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रिया एवं शक्तियों की विवेचना कीजिए। हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न है भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के किन परिस्थितियों में अभियोजन के लिए पूर्व अनुमति की आवश्यकता होती है। इस बिंदु पर दंड प्रक्रिया संहिता 1973 एवं भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के मध्य कोई अंतर, क्या कोई अंतर है, बताइए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, यहाँ से देखेंगे अगला प्रश्न पत्र यहाँ से शुरू हो जाएगा। किन्हीं पांच प्रश्न पत्र, पांच प्रश्नों के उत्तर देना है। और यहाँ पर देखेंगे विधिक अधिकार एवं कर्तव्यों से आप क्या समझते हैं, सकारात्मक एवं नकारात्मक अधिकारों में अंतर स्पष्ट करना है। और यहाँ पर हम अगला प्रश्न देखेंगे, विधिक व्यक्तित्व की प्रकृति की व्याख्या कीजिए, विधिक व्यक्तित्व के विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या होगा, स्वामित्व से आप क्या समझते हैं, इसके आवश्यक तत्वों की व्याख्या कीजिए, स्वामित्व एवं कब्जे में अंतर स्पष्ट करना है। इसके बाद हम यहाँ पर आगे देखेंगे, हार्ट एवं फुलर के विवाद के प्रकाश में विधि और नैतिकता के संबंधों की विवेचना कीजिए। इसके बाद अगला जो प्रश्न पूछा गया था आपसे पांचवा, संपत्ति की अवधारणा की व्याख्या करना था और संपत्ति की अवधारणा की उत्पत्ति से संबंधित विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा जो अगला प्रश्न है यहाँ पर, कब्जे की अवधारणा का समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। विधि द्वारा कब्जे को संरक्षण क्या प्रदान किया गया है, क्या आप समझते हैं कि कब्जा स्वामित्व का नौ नौ बटे दस बिंदु है। हम आगे देखेंगे, अधिकार और कर्तव्य के सहसंबंध के संबंध में होहफील्ड सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। हम यहाँ पर आगे देखेंगे, कठोर दायित्व के सिद्धांत को लागू होने के लिए कौन सी आवश्यक शर्तें हैं, निर्णयवादों की सहायता से व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, सामाजिक न्याय से आप क्या समझते हैं, संविधान के उपबंधों की विवेचना कीजिए जो सामाजिक न्याय से संबंधित हैं। आगे हम देखेंगे यहाँ पर मुख्य पॉइंट क्या होंगे, निम्नलिखित किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अजन्मे की प्रास्थिति और अचल और चल संपत्ति। इसके अलावा जो अगला मुख्य जो अगले पॉइंट होंगे क्या होंगे, सर्व सम, सर्वबंधी और व्यक्तिबंधी अधिकार और समवर्ती कब्जा। इसके अलावा इसके बाद हम देखेंगे अगला यहाँ से पेपर शुरू हो जाएगा, यहाँ से पांचवा पेपर जो प्रश्न पत्र शुरू हो जाएगा। यहाँ पर फिर से वही नोट में दिया गया है। आगे हम प्रश्न पत्रों की शुरुआत करेंगे सीधा। प्रारंभ से अतिचार की व्याख्या कीजिए। भूमि के प्रति अतिचार के वाद में क्या प्रतिवाद उपलब्ध है। इसके अलावा आगे देखेंगे अगला प्रश्न, उपेक्षा से आप क्या समझते हैं, उपेक्षा अवयव की विवेचना कीजिए, अपने उत्तर की पुष्टि निर्णित वादों द्वारा कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला जो प्रश्न होगा, मानहानि के अपकृत्य की आवश्यक शर्तों का विवेचन कीजिए। अपमान लेख और अपमान वचन के बीच भेद स्पष्ट कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, क्षति की दूरस्थता सिद्धांत की विवेचना कीजिए। क्या प्रतिवादी अपने द्वारा किए गए दुष्कृत्य से उत्पन्न सभी परिणामों के प्रति उत्तरदायी हैं? इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत जिला फोरम की संरचना, अधिकारिता एवं कार्यवाही की प्रगति की विवेचना कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, क्या यह कहना सही है कि भूमि के प्रति अतिचार के अपकृत्य में परिव्यक्ति अधिकार कोई बचाव नहीं होता है? इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, शिक्षा शिक्षार्थी अनुज्ञप्ति का दिया जाना और चालन अनुज्ञप्तियां धारण करने पर क्या प्रतिबंध हैं, स्पष्ट कीजिए। इसके बाद आगे देखेंगे, एमसी मेहता बनाम भारत संघ एफ आई आर उन्नीस सौ सतासी एस सी पाँच सौ नौ सौ पैंसठ, माफ़ कीजिएगा, नौ सौ पैंसठ के वाद में प्रतिवादित प्रतिपादित विधि के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। इन सिद्धांतों ने रायलैंड बनाम फ्लेचर में प्रतिपादित नियमों को कहाँ तक प्रभावित किया है? इसके बाद हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, अपकृत्य विधि की प्रकृति की व्याख्या कीजिए। अपकृत्य के कौन कौन से संगठक तत्व हैं, विवेचना कीजिए। इसके अलावा अगला प्रश्न है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत राष्ट्रीय आयोग की संरचना, अधिकारिता एवं कार्य की प्रकृति की विवेचना कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न क्या होगा, यहाँ से अगला पेपर शुरू हो जाएगा और नोट में फिर से वही दिया गया है, पांच प्रश्नों के उत्तर देना है और सभी अंकों के जो प्रश्नों के जो अंक हैं समान हैं। यहाँ पर क्या प्रश्न पूछा गया है, कर्मकार कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 के अंतर्गत नियोक्ता प्रतिकर देने के लिए तभी दायी होगा जब दुर्घटना या क्षति नियोजन से उद्भूत एवं नियोजन के दौरान घटित या कारित होती है। उपर्युक्त कथन के प्रकाश में नियोक्ता के कर्मचारियों को प्रतिकर प्रदान करने के दायित्व की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न क्या था, कर्मचारी प्रतिकर आयुक्त की नियुक्ति, शक्तियां और कार्यों की विवेचना कीजिए। इसके बाद हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न जो आपसे पूछा गया था, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ 48 के अधिनियमित होने के मुख्य उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। किस सीमा तक इस अधिनियम ने अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की है, व्याख्या कीजिए। इसके अलावा जो अगला प्रश्न होगा, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 के अंतर्गत गठित न्यायालय की संरचना, शक्तियां और कार्यों की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा अगला जो प्रश्न होगा, कटौती की परिभाषा कीजिए और कौन सी कटौतियां वैध रीति से मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के अंतर्गत काटी जा सकती हैं। अगला प्रश्न क्या होगा, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के अंतर्गत विहित अधिकारियों के आदेश के विरुद्ध अपील का क्या प्रावधान प्राविधान है, विवेचना कीजिए। इसके अलावा अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, कार्यालय अधिनियम के अंतर्गत कारखाना को परिभाषित कीजिए। यहाँ पर क्या होगा, कारखाना अधिनियम के अंतर्गत कारखाना को परिभाषित कीजिए। कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत कर्मकारों के कल्याण के लिए क्या क्या उपाय और उपबंध अपनाए गए हैं, व्याख्या कीजिए। इसके अलावा हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न जो आपसे पूछा गया था, कारखाना अधिनियम 1948 में अंतर्विष्ट खतरनाक प्रक्रियाओं में संलग्न कार्यरत कर्मचारियों की सुरक्षा संबंधी प्रावधानों की विवेचना कीजिए और न्यूनतम मजदूरी भुगतान अधिनियम के अंतर्गत अतिसमय क्या है, व्याख्या कीजिए। इसके अलावा जो आपसे अगला प्रश्न पूछा गया, मातृत्व लाभ अधिनियम के अंतर्गत स्त्री की मृत्यु की दशा में मातृत्व लाभ के भुगतान के क्या प्राविधान है, विवेचना कीजिए। इसके अलावा जो ये प्रश्न सिर्फ यहीं तक, हाँ ये कंप्लीट हो चुका है। ये प्रश्न पत्र थे और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये प्रश्न पत्र देखकर आप इन्हें हल करने का प्रयास कर सकते हैं स्वयं से। और उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा जो वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं प्रश्न प्रश्न पत्र के प्रारूप में, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आ रहे हैं। कमेंट करिएगा अगर आपको पसंद आ रहे हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं निरंतर जो भी प्रश्न पत्र मुझे समय समय पर मिलते रहेंगे मैं उन्हें आपके लिए अपलोड करता रहूँगा। इन प्रश्न पत्रों को देखने के बाद आपकी परीक्षा में किस तरह के प्रश्न बन सकते हैं और आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न पत्रों का जो लेवल है, क्या स्तर है, ये आप अनुमान लगा सकते हैं। और इसी इन सभी प्रश्न पत्रों को देखने के बाद आप अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। इसीलिए मैं इन सभी प्रश्न पत्रों को आपके लिए अपलोड करता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, मैं हमेशा कहता हूँ। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप चाहें तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।